बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। आज हम बात करने वाले हैं bsc 1st semester के लिए जूलॉजी का पेपर। जी हाँ, लगभग में ये 8 तारीख को पेपर है mjpru Rohilkhand यूनिवर्सिटी बरेली का। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी का अलग अलग डेट में है, तो आप चिंता मत करिए। जैसे कि आपको मैं जो बोल रहा हूँ, आप इन्हीं क्वेश्चनों को याद करिए। आपके पास गेस पेपर होगा, मॉडल पेपर होगा जो मार्केट से आप लेके आए हैं, उस पर अपने बुक Notes गेस पेपर टिक लगा लीजिए जो जो आपके क्वेश्चन में आ रहा है। आपको बताएं, जब आपने केमिस्ट्री का पेपर दिया होगा, जैसे कि मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे एग्जाम से 2 दिन पहले भी दिए थे और लगभग में 1 महीने और 10 दिन पहले भी दिए थे कि भाई इन क्वेश्चनों को पढ़ के चले जाना। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। और जिसने वो पेपर दिया है ना, और सच में वो दिया है और मेरा वीडियो देख के गया है, तो वो ये कहता होगा कि सर सच में आपने जो बताया था वही आया। और मेरे पास जो पेपर अभी आया है उस पेपर का पूरा रिव्यू कर दूंगा, आपको दिखा दूंगा कि भाई देखो जो कहा वही आया। मैं कोई दिक्कत नहीं भाई यार, हमारा मकसद यही है कि भाई वही बताओ बच्चों को जो पेपर में आ रहा है। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो और दोस्तों को शेयर कर दो। चलो स्टार्टिंग करते हैं। यूनिट नंबर 1 में हम देखो जूलॉजी के पेपर की बात करेंगे और इसमें यूनिट नंबर 1 में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर वालों याद रखिए, पहला तो हमें क्वेश्चन देखना है प्लाज्मा झिल्ली, जिसे प्लाज्मा झिल्ली को प्लाज्मा कला के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसकी हमें परासंरचना देखनी है, मतलब कि अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेंबर, ठीक है। तो याद रखना हमें अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखना है प्लाज्मा झिल्ली का, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, ठीक है। और इसका ये देखना है कि रासायनिक संगठन, ठीक है। तो इसमें ये देखना होता है कि ये जो प्लाज्मा झिल्ली है वो किस चीज, किस किस चीज से मिलकर बनी होती है और प्लाज्मा झिल्ली का हमारी बॉडी में क्या कार्य होता है, ये पॉइंट आपको देखना है, ठीक है। चलो उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन क्या मोस्ट इंपोर्टेंट है, मैं इसको यहाँ छोड़ देता हूँ और इसका एक क्वेश्चन नीचे दिया होगा, आप देख सकते हैं, या फिर इस क्वेश्चन को ऊपर ही लगा देते हैं, नीचे वाले क्वेश्चन को काट देंगे, ठीक है। इस बात को थोड़ा सा याद रखते हैं। चलो इसको उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन में टिक लगाना है कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का आपको स्ट्रक्चर बना देना है, मतलब कि परासंरचना बनानी है, और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कार्य क्या होता है। ये दो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यहां से आपका एक क्वेश्चन लॉन्ग में आएगा। एक क्वेश्चन किस में आएगा, लॉन्ग में आएगा। तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि लॉन्ग क्वेश्चन हो चाहे शॉर्ट क्वेश्चन हो या फिर वेरी शॉर्ट क्वेश्चन हो, बस अपने बुक Notes गेस पेपर टिक लगा लो। जैसे मैं बोल रहा हूं, जैसे आपके गेस पेपर में वेरी शॉर्ट में तो वेरी शॉर्ट में टिक लगाओ, लॉन्ग में तो लॉन्ग में। लेकिन हाँ, आप ये लगा सकते हो वेरी शॉर्ट 2-3 मिलकर ही लॉन्ग बनता है, ठीक है, याद रखिए। शॉर्ट क्वेश्चन है 2-3 मिलते हैं तो लॉन्ग बनता है, वरना सिंगल ही शॉर्ट ही कहलाता है। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि भाई तैयारी बेहतरीन करो और सबसे अच्छी करो। ये दोनों क्वेश्चन आपने टिक लगा लीजिए। उसके बाद में है गल्जी काय क्या होता है, गल्जी काय के फंक्शन क्या होते हैं और गल्जी काय के संरचना के बारे में और उनके कार्यों के बारे में याद कर लेना है। तो Golgi complex is most important है, गल्जी काय को हम गल्जी कॉम्प्लेक्स के नाम से जानते हैं। चलो उसके बाद में हम सब कुछ छोड़ देंगे यूनिट नंबर 1 में। यूनिट नंबर 1 में हमें लास्ट में एक कह सकते हैं फ्लूइड मोजेक मॉडल आप पढ़ लेना, ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप इसको, मैं इसको मोस्ट इंपोर्टेंट कहूंगा साथियों। बाकी यूनिट नंबर एक में हमें बस इतना ही पढ़ना है, उसके बाद में यूनिट नंबर दो में हमें पहुंचना है और यूनिट नंबर दो में हमें क्या देखना है, पहला इंपोर्टेंट क्वेश्चन होगा माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना और माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या होता है हमारी बॉडी में। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है माइटोकॉन्ड्रिया में कोश का श्वसन। जी हाँ, जब यहाँ कार्य देखेंगे, संरचना देखेंगे तो वहीं आपका कोश का श्वसन के बारे में भी आपको मिल जाएगा कि माइटोकॉन्ड्रिया में कोश का श्वसन किस तरीके से होता है। ठीक है, ये आप याद रखिए। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और एक आता है माइक्रोट्यूबल क्या होता है, ठीक है, माइक्रोट्यूबल के बारे में पढ़ेंगे। और एक आता है एप्रोक्सन क्या होता है, आप इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, एप्रोक्सम पढ़ लेंगे। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और यूनिट नंबर, उसके बाद में हमें एक फिलामेंट यहाँ दे रखा है, इंटरमीडिएट फिलामेंट क्या होता है। ये क्वेश्चन शॉर्ट में आता है या फिर वेरी शॉर्ट में पूछ लेगा, हो सके तो आप इसको पढ़ लेना। बाकी मैं आपसे यही कहूंगा कि आपके जितने भी हैं, देखिए यहां से आपको सत्तर परसेंट प्लस देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि इन क्वेश्चनों को रट के जाइए। ठीक है, और बाकी जो भी एक्स्ट्रा आपको एक दो क्वेश्चन बच जाते हैं, लॉन्ग में हो, शॉर्ट में हो, वेरी शॉर्ट में हो, आप उनको बना बना के कर दीजिए। मतलब कि आपको कॉपी को पूरा भर देना है। उसके बाद में आपको लगता है कि मैं पास नहीं हो पाऊंगा या भाई मुझे बहुत दिक्कत होगी या स्क्रूटनी का फॉर्म भरना पड़ सकता है, मुझे बैक लग सकती है, तो आप मुझे एक बार बताइए। तो उसका एक तरीका होता है पास होने का। बहुत सारे फॉर्म निकलते हैं, जिस तरीके से फॉर्म निकलते हैं मैं आपको वहां फील करा दूंगा कि भाई ये फॉर्म डाल दो भी प्रेजेंट में, आप यहां से पास हो जाओगे। तो ये चीजें हैं बैक को क्लियर करने की, कुछ फॉर्म निकलते हैं, उनकी जानकारी मैं आपको दे दूंगा, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अभी हाँ कुछ हाल ही में मैं आपको कॉल नहीं उठा पाता हूं, तो आप चिंता ना करिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया करो या फिर आप मुझे कॉल बार बार कर दिया करो, मैं उठा लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बस यही है। उसके बाद में क्या है, दूसरा भी नंबर आपको पता होगा, उस नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं। यहां देखिए, यहां कह रहा है केंद्रक की संरचना। यदि आपको हमारे ये Notes लेना है तो Notes को हमारे paper hacker dot in website पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी मैं वीडियो बनाता हूं यूट्यूब के लिए, जो भी चीज मैं यूट्यूब के लिए वीडियो बनाता हूं, सबसे पहले मैं फेसबुक पर डालता हूं। तो आप सभी से चाहता हूं, जो जो छात्र फेसबुक चलाता है, जो भी छात्र फेसबुक यूज करता है, तो फेसबुक को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, मेरा पेज है फेसबुक पे, आप उसको फॉलो कर लीजिए। यदि आप फेसबुक पर सर्च करेंगे Paper Hacker, जिस तरीके से आप इस तरीके से लिखेंगे पेपर और हैकर, स्पेस देके Paper Hacker लिखेंगे तो वहां आपको हमारा चैनल आ जाएगा, वहीं आप फॉलो कर लेना है, जिससे हमें क्या हो जाएगा कि भाई आपको सब कुछ वहीं प्रोवाइड हो जाएगा। सबसे पहले आपको वीडियो मिल जाएगी। तो वही बोल रहा हूं कि भाई पहले वीडियो पाने के लिए आपको फेसबुक को फॉलो करना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फॉलो कर लीजिए। चलो स्टार्टिंग करता हूँ। उसके बाद में क्या है, तीसरी यूनिट में हमें पढ़ना है केंद्रक की संरचना है, मतलब केंद्रक कैसा दिखाई देता है और केंद्रक का संयोजन देखना है, वही किस तरीके से बना होता है और उनका कार्य क्या होता है। एक क्वेश्चन होता है गुणसूत्र की संरचना और गुणसूत्र का रासायनिक संरचना, मतलब कह सकते हैं कि गुणसूत्र कैसे कैसे बना होता है, ठीक है, केमिकल नेचर कैसा होता है गुणसूत्र का, क्रोमोसोम्स का, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे। और डीएनए के रासायनिक संगठन के बारे में पढ़ेंगे, डीएनए रासायनिक संगठन और उनके महत्व के बारे में, जैविक महत्व। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन डीएनए से एक रिलेटेड आता है, वो आता है वाटसन एंड क्रिक का प्रतिबिंब डीएनए मॉडल। ये क्वेश्चन हमेशा लॉन्ग में आता है, तो इसलिए आप इस क्वेश्चन को लॉन्ग में तैयार करेंगे, ठीक है। और बाकी डीएनए आरएनए अंतर आपका शॉर्ट में आ जाता है, आप इसको तैयार करके जाइए। और टीआरएनए भी आपका वेरी शॉर्ट में पूछा जाएगा। न्यूक्लियर चक्र क्या होता है, तो इसको छोड़ दीजिए ना। हिस्टोन्स क्या होते हैं और इसके बारे में, और हिस्टोन्स के कार्य क्या होते हैं, ये आपका शॉर्ट या फिर वेरी शॉर्ट में पूछ लेगा, तो आप एक, एक बार इसको पढ़ के जाएंगे। वहीं बात करूं यूनिट नंबर चार में साथियों, तो यूनिट नंबर चार में हमें कोशिका का विभाजन देखना है। और कोशिका का विभाजन दो प्रकार से होता है, एक होता है समसूत्री विभाजन, एक होता है अर्धसूत्री विभाजन। दोनों प्रकारों को याद कर लेना, और जब इनको याद करोगे तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में फंसता है, याद रखिएगा लॉन्ग में, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका कोशिका चक्र, सेल साइकिल क्या होती है, या कोशिका का केंद्रक का विभाजन। तो हमने कोशिका का विभाजन ऊपर देखा था और नीचे हमें केंद्रक का विभाजन और देख लेना है बस। उसके बाद में यूनिट नंबर हम पांच में पहुंचेंगे साथियों। यूनिट नंबर पांच में हम देखेंगे द्विसंकरण क्रॉस क्या होता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट में फंसेगा। मेंडल के अनुवंशिक नियम भी आपको पढ़ लेना है, ये कभी कभी लॉन्ग में और या फिर शॉर्ट में फंस जाते हैं, तो आप इसको पढ़ के जाएंगे। लिंग का निर्धारण किस तरीके से होता है, ये क्वेश्चन आप देखेंगे। और नीचे हम जाएंगे कि लिंग निर्धारण एवं लिंग विभेदन में अंतर आपसे पूछ लेता है, दोनों की परिभाषाएं आपको याद होंगी तो बड़े आसानी से आप कर देंगे। अपूर्ण विभक्ता किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपसे पूछता है, तो ये भी आपका शॉर्ट में बनता है, आप एक को पढ़ेंगे। वन जीन, इसमें क्या है, जीन संतुलन बैलेंस थ्योरी क्या होती है, इसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट में आता है। सिंगल जीन इफेक्ट के बारे में भी आपकी बात करूं तो ये भी शॉर्ट में आता है। आपके पास काफी टाइम है तो आप इन क्वेश्चनों को रट के जाएंगे। जीन की अन्योन्य क्रियाओं के बारे में देखेंगे और उनके लक्षण और उनकी विशेषताएं क्या होती हैं, ये क्वेश्चन याद करेंगे। मनुष्य में आर एच जो रुधिर वर्ग होता है उस पर एक निबंध लिखने के लिए बोलता है, आप इसको भी याद करके जाएंगे। मनुष्य में ए वी ओ जो आपका A V O blood group होता है, उन ग्रुपों के बारे में आपको पूरा याद होना चाहिए कि भाई एक ग्रुप में क्या होता है, वी में क्या होता है, ए बी में क्या होता है, ठीक है, इस तरीके से। और ओ ब्लड ग्रुप क्या होते हैं, ये किसको किससे ब्लड दे सकते हैं और किसको दे सकते हैं, ठीक है, ये सारी याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट नंबर हम सात में जब जाते हैं तो यहाँ हम देखते हैं कि गुणसूत्रीय व्युत्पन्न किसे कहते हैं, जो क्रोमोसोम का व्युत्पन्न होता है वो किस तरीके से होता है, ठीक है। और लिंग सह, आज हम बोल रहे हैं लिंग सहलंग लक्षण उनकी वंशागति के बारे में याद करेंगे। उसके बाद में आता है लिंग गुणसूत्र संबंधी विकार क्या होते हैं, ये आप याद करेंगे और उनके रोगों के बारे में याद करेंगे। डाउन सिंड्रोम क्या है, वर्धानता क्या है और हीमोफीलिया क्या होती है, ठीक है। यूनिट नंबर हम जब आठ में जाते हैं तो यूनिट नंबर आठ में पीपीएलओ के बारे में बोला गया है। पीपीएलओ एक छोटा सा टॉपिक आता है, आप इसको ध्यान से पढ़ लेंगे। वहीं आपसे परिजीविता पर एक छोटी सी टिप्पणी पूछेगा तो आप आठवीं यूनिट में यह भी साथ में याद कर लेना। और वहीं आठवीं यूनिट ये पूरी चलेगी तो आपसे एक दो प्रकार के बैक्टीरिया भी आपको देखने को मिलते हैं, जिसे कहते हैं बैक्टीरिया पॉजिटिव और बैक्टीरिया नेगेटिव, दोनों के बारे में आप देख लेना। ग्रह यहाँ बोला गया ग्रह विरंजक किसे कहते हैं, आप इसको याद करेंगे और बैक्टीरियल देहवृत्ति के बारे में भी आप याद करके जाएंगे। वहीं आपसे पूछता है मलेरिया और फिलपाव रोग क्या होता है, इन पर छोटी सी टॉपिक देख लेंगे, कब और किसके लिए इसका यूज किया जाता है। एक वायरस आपको देखने को मिलता है जिसे हम टीएमबी वायरस कहते हैं, या फिर प्लांट वायरस और एनिमल वायरस में क्या अंतर होता है, दोनों को आप देख लेना। बाकी बैक्टीरिया के समान, देखो यहाँ बोला है समान गुण संरचना प्रकार के बारे में बताइए, बैक्टीरिया के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। और ट्रेपनोसोमा की संरचना के बारे में आपसे कभी-कभी पूछ लेता है और इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, बस इतना आपको देख लेना है। बाकी कोई एक आध दो क्वेश्चन आपको याद नहीं हो रहा है तो चिंता मत करिए, बाकी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इनको रटिए जितना भी टाइम है आपके पास में और पेपर देने चले जाइए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप बहुत अच्छे नंबर से पास होने वाले हैं। पेपर जब आप देखेंगे तो सारा का सारा पेपर यहीं से मिलेगा, कुछ भी बाहर नहीं मिलने वाला है। तो आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट, तब तक के बाय बाय दोस्तों।